तो यस्वी आदब का काम ये अच्छा लगा कि उन्होंनों बादा किया था कि 10 लाक नोकडी देंगे 10 लाक पे से 4 लाक नोकडी अभी तक दे चुके थे जो गरीब के लिए उथान किये जो लालू जी ने किये कि देश्वी आदब बादा किया था कि नौकरी देंगे अब इधर मतलब की अल्टी पल्टी होने से काम मतलब अथी हो गया था लेकिन इधर तो तेश्वी जी मतलब काम बढ़िया कर रहे थे अब यह मुझूद है पटना से सटे गोरी चक इलाके में और जिस तरीके से सरकार बदली है नितीज कुमार मुखमंत्री बने हैं और तेश्वी आदब से डिप्टी सीम का पद उनके हां से चला गया है तो लोगों से जानते हैं ग्रामी निलाकों में कि जो सत्रा महीने तेश्वी आदब ने काम किये और सत्रा साल से लगातार नितीज कुमार काम कर रहे हैं इन्हें किनका काम अच्छा लगा हमारे साथ कुछ यूबा हैं कुछ बुजुर्ग भी हैं बहुत सारे लोग हमसे बात करेंगे पहले आप बताएगा क्या लगा थे श्वी आदब ने अच्छा काम किया 17 महिना में कि निदीश कुमार कभी तक कर रहे हैं अच्छा लगा कि उन्होंनों बादा किया था कि 10 लाक नोकडी देंगे 10 लाक पर से 4 लाक नोकडी अभी तक दे चुके थे लमसम में यह हमको ज्यादा अच्पेस्ट लगा जिए निदीश कुमार को क्या कहेंगे हम बताईए हम तो एक हैं कि नोकडी देने का काम किजिए प् नहीं अच्छा नोकडी के लिए सबसे बेस्ट काम किया तो आप तो बताएंगे वही बताएंगे ना होला के बाद देखेंगे ना की का होता है क्या नाम हो आपका हम्रा नाम सुरज कुमार सिंग आप कुछ बोल रहे थे चेचा बताइए नहीं करेंगे न करेंगे साल से लगातार मकमंत्री अवका कर रहे हैं आप लुग तो लालू परशाद यादब का वी सरकार देख चुके हैं वह ली वन काम किया है इसन बात सुरूहे से काम करते ही आएं कभी नहीं किये तो हवाला देते हैं कि 2005 से पहले कुछ नहीं कि पिकास मेरे समय हुआ है हाँ मेरे समय लालू जी भी किये 2017 महिना में बहुत कुछ कर दिये करके देखा रहे हैं नौकरी के मामले में बहुत ज्यादा किये ग्वाहाम लालू पर्शाद यादब काम कर रह थे पहले हैं बहुत ज्यादा काम किया अच जी बहुत ज्यादा काम लालू जी किया श्याम विहारी पर्शाद इया बरही है बखोडी यादव नाम हुआ तेशी यादव ने 17 महिने में जो काम किया नितिश कुमार 17 साल से काम करें लालू परशाद यादव भी 2005 से पहले मुखमंत्री थे क्या लगा कौन आपको बेटर सरकार लगा सरकार बेटर तो लालू जी के भी समय में गरीबों का मस्या थे जो ग कि नौवार पल्टीयम आचुके हैं इनको का नाया कि हो सकता कि बीडेपी के साथ है और फीन हो सकता है कि आउप को सथा चल जाएंगे इनका कोई गरांटी है कि अंधुसकुमार को ले लेगी नहीं लगता है कि आर जेडी नितिश कुमार को लेगी तो नहीं है कि और उमी अपना बादा के हिसाब से पूरा किये तो कहते कि मेरा सरकार बनेगा तो पहले कलम से रुजगार देंगे एक टियाव बोले थे पढ़ाई, सिचाई, कमाई, करवाई की मेरी सरकार होगी उन्हें करके देखा है 17 महीना में उसका पड़ी नाम अब सबसे अच्छा कौन लगा राबडी देवी थी लालू परशाद यादब थे नितीश कुमार हैं और तेश्वी यादब को जो मौका मिला डेप्टी सीम के नाते सबसे बढ़िए आपको किनका काम लगा सबसे जाद तेश्वी यादब को काम अच्छा लगा और उसको पर्थम मुखमंतरी लालू यादब बने तो उनका कार था जड़िमानी राबडी देवी के समय लडखरा गया अच्छा काम किये और भी लोग हम इन लोगों से भी बात करेंगे बताएगा जेश्वी यादब लालू परशादी आदब नितीश कुमार और राबडी देवी मुखमंत कलाब अथी हो गया था लेकिन इदर तो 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 अपना समाज के जैसे जहां उनको हुआ यहां वाय लेकिन अब इधर कम यह नहीं कर रहा है कुछ इधर लालु यादब कर रहा है लगें सबसे बढ़ेंगा उनको पर सकते हुए तरह में उतना इधर करें बता सकते हैं क्या नाम हो आपका मेरा अर्बीन साहनी है क्या नाम हो असर आपका संतोस जी तेश्वी आदब ने 17 महीने काम किये फिर अब वो डिप्टी सीम नहीं है फिर से नितीश कुमार मुकमंत्रिय नौमी महर बने हैं आपको क्या लगा स्थिदा ऊप तो पहले अपने आप गलती किये हैं हम सोते हैं जो कंरिश को सथर गोशेट देके जो चुनाब हुआ था उसमें सथर गोशेट कणड़ना देक्रणा देके अपने दम पर लड़ते हैं तो आज कहीं आपने दम पर ब्यार का मुख्मंत्री रहते हैं और ब्यार का जब मुख्मंत्री उठें तो नहुद दल के लिए बहुत बढ़िया था पहले से कुछ गल्ती कर बेठे हैं मरे इसी गल्ती को इसे बाद चुना में वो इस गल्ती को अपने आप में समझ के जनता के द्वारा से माध्यम से उनको वाज जाएगा तो इसे अपना जो सतर को सिट कॉंड रिसक उड़ना ना चाहेंगे नितिश कुमार को कैसे देखते हैं नितिश कुमार तो पल्टू राम है कभी धर जाते हैं कभी धर जाते हैं कभी हैं कभी हैं कभी हो है आप लोग मौका देते हैं बेजेपी मौका देती है आर्जेडी मौका देती है तभी तो चले जाते हैं उनको महिला का रच्छन जादे म परटी ने लेती हैं चाहिए और दो डूनों जम चाहिए कि पहले तो के साहँ से फिर वा आघ्याड़ी के साथ है फिर आठी र होगोल तो प्रीज फिर बिजिए की नौल वह तो बज़ेपी जाने वा हम लोग क्या बता सकते हैं यह वह तो अभी जो तेश्वी आदब है उनकी पॉपलरिटी है और इनका साफ तोर पर कहना है ग्रामीन इलाके के लोग भी कह रहे हैं कि तेश्वी आदब रहते तो उन्हें मौका मिलता और तेश्वी आदब ने जो 17 महिने में किया है वो बहुत ही अच्छा काम किया है सुझीत कुमार गौरी चक पटना